राजस्थान के चार सांसद गजेंद्र सिंह शेखावत, अर्जुन राम मेघवाल, भूपेंद्र यादव और भागीरथ चौधरी को जगह मिली है। इनमें तीन चेहरे रिपोर्ट हुए हैं, जबकि अजमेर सांसद भागीरथ चौधरी एक नया चेहरा है। सबसे चौंकाने वाला चेहरा राजस्थान की अजमेर सीट से बीजेपी के सांसद भागीरथ चौधरी रहे, जिन्होंने अजमेर सीट कांग्रेस उम्मीदवार रामचंद्र चौधरी को हराकर दूसरी बार जीत दर्ज की है। इन सब के बीच में Ravindra Singh Bhati ने इसमें क्या किया अपना फायदा, इन सब के बारे में जानने के लिए इस वीडियो के एंड तक बने रहिए हमारे साथ। राजस्थान की बहुत चर्चित सीट बाड़मेर जैसलमेर से पूर्व केंद्रीय मंत्री कैलाश चौधरी, कांग्रेस से उमेदा राम बेनीवाल और निर्दलीय प्रत्याशी Ravindra Singh Bhati के बीच मुकाबला हुआ, जिसमें भाटी ने कैलाश चौधरी के वोटों पर सेंध मारते हुए उनसे ज्यादा वोट प्राप्त किए। हालांकि इस चुनाव में विजय वही हुए। माना जा रहा है कि यदि Ravindra Singh Bhati बाड़मेर से चुनाव नहीं लड़ते तो शायद कैलाश चौधरी फिर से चुनाव जीतते और वापस मोदी कैबिनेट के हिस्सा होते। राजस्थान में लोकसभा चुनाव के नतीजों में भाजपा ने 14 सीटों पर जीत कमाई है, जिसमें दो सांसद जाट समुदाय से आते हैं, जिनमें भागीरथ चौधरी और पीपी चौधरी का नाम शामिल है। पिछली सरकार में कैलाश चौधरी केंद्र मंत्री बने थे, लेकिन इस बार वो चुनाव हार गए, जिसका सीधा फायदा भागीरथ चौधरी को मिला है। प्रदेश की जाट बहुमूल्य सीट मानी जाने वाली झुंझुनू, सीकर और नागौर समेत पूरे शेखावटी में भाजपा का सफाया हो गया है। ऐसे में भाजपा आगामी नगर और उपचुनाव को लेकर जातिगत समीकरण सांसद चाहते हैं तो 2019 में हुए लोकसभा चुनाव में अजमेर सीट से बीजेपी के प्रत्याशी भागीरथ चौधरी ने भी कांग्रेस के रिंजू झुंझुनवाला को हराया था। आपको क्या लगता है इन सब के बारे में, अपनी राय बताएं हमें कमेंट बॉक्स में और साथ में लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए हमारे चैनल samvad को।